चैलेंजिंग और इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट की जब हम बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहला नाम मैथेमेटिक्स का आता है मैथेमेटिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर बहुत सारे विद्यार्थी संगर्फ करते हैं वह mathematics को पढ़ना ही नहीं चाते या फिर अगर वह पढ़ते हैं तो उन्हे mathematics बहुत जादा hard लगती है चाहे हम अपने school के exam दें, board के exam दें, mathematics एक ऐसा subject है जिसमें एक विद्यार्थी को सबसे कम confidence रहता है कि वह पूरे के पूरे एंक ले करके आएगा, अच्छे से अच्छे marks को score करेगा आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने mathematics में किस तरीके से सोने से सिखर तक पहुचें यानि zero से hero बने तक का सफर, किस तरीके से आप mathematics में तै करें, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सबसे पहले जान लें कि mathematics को पढ़ने का आपका तरीका, वह बिलकुल भी सही नहीं है जब आप mathematics की पढ़ाई करते हैं, तो हमेशा ध्यान रखें कि mathematics जो subject है, वह तीन चीजों से मिलकर बना है theory, concept और questions, दोस्तों जब भी हम mathematics को पढ़ते हैं, हमें हमेशा यही बताय जाता है कि सिर्फ हमें सवाल practice करने हैं, बाकि कुछ भी ध्यान नहीं देना है, हमें formulas को रटना है, उन्हीं formulas को use करना है, solve करते चले जाना है, बिना किसी concept को समझे, बिना किसी theory portion को समझे सबसे पहले आप जान रखें, आप board exam के पड़िक्षारती हैं, आप किसी भी class instrument है, अपने किताब को पहने की आदर जरूर डालें, मैं आप फिर इस example देता हूँ, जैसे कि आपसे मैं एक सवाल पूस्ता हूँ छोता सा, और आप मुझे comment section में इसका answer दीजेगा, जैसे कि अ मैंने कभी इस चीज को पढ़ा है या नहीं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, कि जब आपने किताब को आप पढ़ते हैं, तो बहुत सारे ऐसे points आपको मिलते हैं, जो आपकी exercise में, आपके concept को build करने में, बहुत ज्यादा help करते हैं, तो सबसे पहला काम के लिए आपको ये क कर पाएंगे, मैं आपसे यहाँ पर दो-तीन चीजे पूस्ता हूँ, जैसे हम बार-बार पाइथा गोरस ठ्यूरम को पढ़ते हैं, पाइथा गोरस ठ्यूरम का यूज हम राइट एंगल ट्रेंगल में बहुत जादा करते हैं, बहुत सारे से विध्यारती होते होंगे, जि इस ट्रिप्लेट के इधार पर सॉल्व कर सकते हैं, बहुत सारे ट्रिपलेट को हम learn भी कर सकते हैं, बात यह होती है कि mathematics के subject में हम सिर्फ formula-based approach को ले करके चलते हैं, जब हम theory को पढ़ते हैं, तो हमारे अंदर से बहुत सारे doubts clear होते जाते हैं, और हम चीजों को समझने कीabulary क बढ़ाते हैं लेकिन जब other subjects की बात आती है तो हम theory पर बहुत ध्यान देते हैं, mathematics में हम ignore कर देते हैं और direct exercises के question, example के questions पर चले जाते हैं, जिससे के हमें problem होती है, जब वो कोई technical और conceptual सवाल फूसता है, तो उसमें कहा जाता है कि आपको book की reading करना must है, आपनी theory को जुरू तो अपने concept को आप बहुत से तरीके समझ पाएंगे, सवालों को solve कर पाएंगे, दूसरी बात, learn your formula chapter wise, आपको एक साथ सारे formulas को learn नहीं करना है, जब आप अपने सारे formulas को एक साथ learn करते हो, तो आपका अपना syllabus बहुत lengthy आपको लगता है, आपको अच्छा लगता है कि बहुत सारे formulas, बहुत सारे chapters के अंदर है, आपको पढ़ना है, आपको यहाँ पर phase wise learning करनी है, माल लीजे कि आप class 10 के स्टुमेंट है, और आपने trigonometry को start किया, तो trigonometry में जर्नली हम 3 part class 10 में पढ़ते हैं, trigonometric ratios, trigonometric ratios of complementary angle, trigonometric identities, तो सबसे पहले जब आप trigonometric ratios को पढ़ना है, तो आ angles की value को याद करेंगे, और इसके बाद हम जो basic identities आपकी 3D होती है, उनको याद करने वाले हैं, इसी तरीके से, जब आप phase wise learning करने हैं, तो आप अपनी exercises पर, chapter के हर concept पर पकड़ पाते हैं, और formulas को learn करने का सबसे best तरीका है, practice, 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 जितना जादा question आप practice करेंगे, आपको मैं बताता हूँ, formula learn करने की जरूत आपको नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप बार बार उपने questions में उन formula को यूज करते हैं, और वो आपके mind में stuck हो जाता है, और लंबे समय तक आपको याद रहता है, जैसे आप बहुत सारे विद्याक्यों को देखते होंगे, कि उनको 5-6 साल के बाद भी, बहुत सारे ऐसे formulas होते हैं, जो उन्हें correctly याद होते हैं, अगली बाद, learn formula very consciously, बहुत सारे बच्चे बिना unit के, जैसे बहुत सारे formulas, area के unit, आपकी square meter होती है, इसके बाद volume के आपकी cubic units होती है, इस तरीके से आपको ध्यान देना होगा, कि आपकी कौन से unit में क्या चीज़े दी होई हैं, जब आप mensuration के question को solve करते हैं, बहुत सारे ऐसे questions होते हैं, जिनको हम units के थुरू पहचान पाते हैं, कि इस question में क्या given है, तो आपको जो भी formula आप याद करें, जो भी चीज़ें आप learn करें, उसके units हमेशा याद रखें, कि इस unit में चीज़े रहेंगी तो आपको किस चीज़ की value दी होई हैं, अगली बात ध्यान रखें, जब आप mathematics को पड़ते हैं, don't use multiple resources, बहुत सारे बच्चे तरह तरह की किताब, RD Sharma, RS Agrawal, KC Sinha, ML Agrawal, S4 तरह की publisher की book लेकर के आते हैं, और किसी की book पर work command नहीं पाते हैं, मैं सबसे पहले board के परिक्षार नहीं रखनी हैं, try to solve NCRT in a correct way, जब आप NCRT को solve करते हैं, आपने यह महसूस किया होगा, कि जो example के questions होते हैं, वो exercise से कई गुना best होते हैं, और वो आपको concept के साथ-साथ trick और नई-नई वे IT के questions आपको देते हैं, उसी base पर आपको अपनी reference book में question खोजने हैं, और उन questions को solve कर करना है, जिससे कि आपका पूरा syllabus आपके command में हो, आप अच्छी practice कर पाएं, जाजा से ज्यादा marks math में लेता हैं, अगली बात ध्यान रखें कि mathematics के revision जबाब करते हैं, तो revision in a proper way, revise in a proper way, आपको करना यह है कि जब आप mathematics की book को पहली बार solve कर रहे हैं, तो पहली बार आप हर question को solve करें, और जो भी question आपको doubt हो, उन्हें आप mark कर लें, जब आप second time division करें, फिर आप उन questions को दुबारा बनाएं, जो questions आप से नहीं बने थे, और जब आप third time division करते हैं, किसी भी chapter का, तो हमेशा ध्यान रखें कि हर question को एक बार देख जरूर लें, और जिन questions को आपने mark किय जा था, जो आप से दूसरी बार और पहली बार नहीं लगे थे, उन questions को जरूर स्वाल करें, क्योंकि हम जब सवालों को छोड़ कर जाते हैं, और वही सवाल हमें याम में देखने को मिलते हैं, तो हम घवरा जाते हैं, और हम उन सवालों को नहीं बना पाते, अब बात आती से कम, 25 तक के table, तुलाने चाहिए, बहुत सारे ऐसे दस्वी बार नहीं के student हैं, जो कि बहुत ही सर्म की बात है, कि उन्हें table नहीं याद होता है, वो table याद नहीं करते हैं, इस वज़ा से उनकी बहुत सारे calculations, बहुत सारी चीजें, उनसे स्वाइर रूर्स तक वो नहीं न मुझे इस बारे में आप guide करें, मुझे इस पर काम कराएं, क्योंकि आपकी calculation speed, आपकी problem solving penalty बढ़ेगी, तब आपका mathematics में interest बढ़ेगा, और अंतिम तिव्जो मैं आपको दूँगा, वो यह है कि daily, आपको 15 questions daily लगाने हैं, कितना भी कम आप पढ़ें, लेकिन mathematics में याद आप regularly practice करेंगे, उतना ज़्यादा perfection की तरफ, आप mathematics में पहुचेंगे, तो आपको regular 15 questions आपको कम से कम लगाने हैं, और इस तरह से अगर आप लगाएंगे, तो एक महिने में आप लगवलवग 450 questions, 400 सवालों को आप solve कर चुके होंगे, और तिर आपको confidence एक दम next level पर होगा, जो की आपको आपके exam में score करने में बहुता मद करेगा, mathematics से एक ऐसा subject है, जिसमें आपको लगातात practice करनी है, बने रहना है, इससे दरना नहीं है, सबसे बहतरीन subject अगर मानता हूँ किसी को, तो mathematics है, लेकिन आपको आपके पहने का approach बदलना होगा, तरीका बदलना होगा, न अपने दोस्तों में, अपने छोटे भाई बहनों में, अपने सभी मित्रों में इस वीडियो को research सेर करें, चैनल पहली बार आ रहे हैं, तो चैनल को subscribe करें, notification bell को tap करें, मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जयाहिंद बंदे मात्रम झाल